CBSE बारहवीं की परीक्षाएँ रद्द हो गई हैं। परीक्षा रद्द होने पर अभिभावकों और छात्रों का रिएक्शन अच्छा दिखाई दे रहा है। छात्र और अभिभावक दोनों ही इस फैसले का स्वागत कर रहे हैं, लेकिन आगे क्या होगा, यानी कि रिजल्ट किस बेसिस पर आगे आएगा और साथ ही साथ जो एंट्रेंस एग्जाम होंगे, यानी कि जो कॉलेज में एडमिशन लेने का पूरा प्रोसेस होगा वो किस तरह से रहेगा, उसको लेकर अभी भी सवाल है। लेकिन teachers और Principal का क्या रिएक्शन है वो जानने के लिए इस वक्त हम मौजूद हैं modern public school की Principal Alka Kapur के साथ। उनसे सीधे बात करते हैं कि वो इस फैसले को किस तरह से देखती हैं। सबसे पहले ma'am, thank you so much बात करने के लिए।
My pleasure.
मैं ये जानना चाहूँगी कि आप इस फैसले को कैसे देखती हैं। सरकार ने डिसीजन लिया है कि अब एग्ज़ाम्स नहीं होंगे और बच्चों को ऐसे ही, अ, दूसरे बेसिस पे पास किया जाएगा, तो किस तरह से आप इस फैसले को देखती हैं?
I am not surprised, बड़ा एक्सपेक्टेड सा ये डिसीजन था और सराहनीय डिसीजन है। I would say बड़ा बैलेंस्ड डिसीजन लिया है हमारे प्रधानमंत्री जी ने। और बच्चों की सेहत सबसे पहले है। आपने देखा जब कल ये फैसला आया, मैंने अपने बच्चों से, स्टूडेंट से बात की तो वो सभी लोगों ने इस फैसले को अच्छा माना। और थोड़ी सी इसके बाद उनको चिंता ये ज़रूर हुई कि अब हमारा आगे क्या होगा। सो, वो गाइडलाइंस जल्दी आ जाएंगी। I think uh, सरकार एजुकेशनिस्ट से संपर्क करेंगी और स्कूल लीडर्स के साथ मिलके एक यूनानिमस डिसीजन लिया जाएगा जो इन हालात में सबसे बेहतर होगा।
मैम, ये जानना चाहूँगी कि आपने बताया जैसे कि आपके स्टूडेंट से बात हुई, जाहिर सी बात है कुछ पेरेंट्स से भी बात हुई होगी, तो, अ, उन लोगों का रिएक्शन किस तरह से था? अ, एग्ज़ाम कैंसिल होने को लेकर तो उन्होंने स्वागत किया, लेकिन आगे के लिए किस तरह से उनके मन में क्वेरीज हैं, क्या-क्या क्वेरीज हैं जो आपसे उन्होंने जानने की कोशिश की या शेयर की?
आगे उनके मन में सर्टनली ये चिंता तो है कि हमारी मार्किंग किस तरह से होगी। ये भी चिंता है कि आगे हमारा कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में क्या होगा। पर्टिकुलरली वो बच्चे जो विदेशों में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए भी काफ़ी स्ट्रेस का एक थोड़ा सा रीज़न था ये, because उनको लगता था कि नेशनल यूनिवर्सिटीज़ में हम लोग अपने देश के अंदर तो फिर भी बच्चों के हित में कर पाएंगे क्योंकि everyone is sailing in the same boat, but international level पे क्या होगा। तो मैंने उनको समझाया ये कह के कि उन यूनिवर्सिटीज़ को भी मालूम है कि इंडिया के हालात कैसे हैं और इंडिया से एक प्रोमिनेंट नंबर ऑफ students उनके पास जाते हैं, तो एडमिशन्स तो उन्हें भी चाहिए। I think वो लोग भी कुछ चाइल्ड फ्रेंडली अप्रोच ही अपनाएंगे और वैसे भी सितंबर के आसपास ही वो कॉलेजेस स्टार्ट होते हैं, तो तब तक के लिए हमारे पास वक्त है।
तब तक के लिए वक्त है। मैम, ये जानना चाहूँगी कि जो students हैं उनको क्या कहना चाहेंगे ऐसे वक्त में जहाँ बच्चों का एक स्ट्रेस तो कम हुआ है कि चलो अब एग्जाम्स नहीं होने वाले हैं, लेकिन college admission जो बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लाइफ चेंजिंग मोमेंट होता है कि अच्छा कॉलेज मिल जाए, अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा तो आगे फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा ब्राइट होगा, इस तरह की चीज़ें बच्चों के मन में होती हैं, तो उन बच्चों के लिए क्या कुछ कहना चाहेंगी आप, किस तरह से उनको आप एक मोटिवेट करना चाहेंगे इस वक्त?
बच्चों को यही कहना होगा कि they have to be positive and look at the brighter side of things. उनको ये भी देखना होगा कि हर जब कोई आंधी आती है तो वो अपने साथ बहुत सारा गंदगी साथ लेके चली जाती है। तो maybe there is a silver lining to this dark cloud also. और हमारी यूनिवर्सिटीज़ में जो पहले सारे कट ऑफ के बेसिस पे एडमिशन्स होते थे और अनफॉर्चुनेटली अगर कोई बच्चा अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाता था तो उसको एडमिशन नहीं मिलता था। हो सकता है यूनिवर्सिटीज़ भी इस बार अपना एडमिशन क्राइटेरिया कुछ चेंज करें और उसको ज़्यादा चाइल्ड फ्रेंडली बनाएं। तो ये यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी बहुत अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है अपना एडमिशन प्रोसेस ज़्यादा ट्रांसपेरेंट और चेंज करने के लिए। मे बी एप्टीट्यूड के बेसिस पे, बच्चे के इंटरव्यू के बेसिस पे, एक letter of recommendation from the school also should I think be considered and all these things. But I am sure कोई भी यूनिवर्सिटी uh, या सरकार जो भी करेंगे वो बच्चों के हित में ही होगा।
सरकार और यूनिवर्सिटीज़ जो भी करेंगी वो बच्चों के हित में होगा, इस तरह से मानना है principal modern public school Alka Kapoor ji का, क्योंकि जाहिर सी बात है सरकार ने एक काफ़ी ज़्यादा बेहतर डिसीजन students के लिए इस बार लिया है। एग्जाम्स तो नहीं होंगे, लेकिन किस बेसिस पे रिजल्ट आएगा इसका फैसला भी होना बाकी है। साथ ही साथ अगर बात करें कि college admission की तैयारियां किस तरह से इस बार रहेंगी और कॉलेज में एडमिशन कैसे होगा, उस पर भी सरकार हो सकता है जल्द कोई बेहतर फैसला सुना दे। कैमरा पर्सन हेमंत के साथ मदिया, ABP News, Delhi.
ABP News आपको रखे आगे।